Hello friends, welcome back to again my YouTube channel Ayurved herbal care. और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रही हूँ। mother से जो फ़िलहाल हाल ही में उन्होंने अपने बच्चे को डिलीवर किया है, अभी फर्स्ट टाइम mother बनी है, उन सभी के लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाली है। और आज के वीडियो का जो हमारा टॉपिक है, जो हम डिस्कस करने वाले हैं कि navjat shishu यानी जो हाल फिलहाल में आपने अपने बच्चे को जन्म दिया जिन मदर्स ने, उनको अपने बच्चों को अपने से दूर क्यों नहीं सुलाना चाहिए, इसके क्या कारण होते हैं, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है मदर्स के लिए, साथ ही साथ उस छोटे से baby के लिए जो फ़िलहाल इस दुनिया में आया, जिसने अपना पहला कदम इस दुनिया में रखा है। देखिए, विदेशों में तो ये ट्रेंड काफ़ी लंबे टाइम से चलता आ रहा है, वहाँ पे mother फादर अपने बच्चों को अपने से अलग सुलाते हैं। और अब धीरे धीरे हमारे भारत देश में भी शहरों के कुछ शहरों में अभी माता पिता अपने बच्चों को अपने से अलग जैसे कि पालने में सुनाते हैं, बट ऐसा सही नहीं है navjat shishu के लिए। इसके बहुत सारे कारण होते हैं, मैं आपको इस वीडियो में वही बताने वाली हूँ। मगर उससे पहले आप सभी mother से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, आप लोग अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा इसी तरह के वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पाने के लिए। देखिए, सबसे पहला जो रीज़न होता है, नवजात जो शिशु है वो बहुत छोटा बच्चा है, ठीक है। अगर आप उसे अपने से अलग सुलाती हैं और छोटे बच्चे डेढ़ घंटे दो घंटे में उनको फीड कराने की ज़रूरत पड़ती है, और अगर आप उनसे अलग सो रही हैं, आप गहरी नींद में हैं, तो आप अपने बच्चे को फीड नहीं करा पाएंगे। इससे क्या होगा, आपका बच्चा भूखा रह सकता है। तो सबसे पहला रीज़न तो यही है कि बच्चे को अपने पास सुलाना चाहिए, ताकि आप उसे समय समय पर डेढ़ घंटे, दो घंटे, ढाई घंटे में जब भी आपके बच्चे को भूख लगती है, आप उसे कंटिन्यू अपने बच्चे को अच्छे से फीड करा पाएँ। तो पहला एक इम्पॉर्टेंट रीज़न ये है। दूसरा रीज़न क्या होता है, देखो बच्चे बहुत छोटे होते हैं, अब वो बहुत ज़्यादा हिलते डुलते हैं रात में, हाथ पैर चलाते हैं, तो इस वजह से क्या है कि अगर आपने उन्हें चादर, ब्लैंकेट कुछ भी उठा रखा है, ढक रखा है, तो वो अपने पैरों से इसको साइड में कर देते हैं। अब अगर वो साइड हो गया, आप उनके पास नहीं है, वेदर ठंडा है, तो इससे क्या होगा, आपके बच्चे को ठंड भी लग सकती है, जो कि आपके baby के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो एक इस रीज़न से भी आपको अपने baby के साथ ही सोना चाहिए, जिससे आप उसे अच्छे से चेक करती रहें, अच्छे से वो ढका है कि नहीं ढका है, आप उसको ढक सके अगर उसने हटा दिया। अब दूसरा बड़ा रीज़न क्या होता है, देखो छोटे बच्चे हैं, अब छोटे बच्चे बहुत ज़ोर से नहीं रो पाते हैं, और अगर आप सपोज़ अलग बेड पे सो रही हैं और गहरी नींद में हैं, तो होगा कि आपको बच्चे की शायद आवाज़ सुनाई ना दे, आवाज़ सुनाई नहीं देगी, बच्चा भूखा रह जाएगा, हो सकता है। तो ये भी एक रीज़न है, आप अपने बच्चे के साथ ही सोएं, उसको अलग नहीं सुलाएं अपने से, ताकि अगर बच्चा परेशान हो रहा है किसी भी रीज़न से या रो रहा है तो उसकी आवाज़ आपको पहुंच पाए।
देखिए, अगला एक जो रीज़न हो सकता है कि छोटे बच्चे हैं वो बार बार शूशू करते हैं, पॉटी करते हैं। मान लीजिए आपने उन्हें रात में डायपर पहनाया, लेकिन अगर वो बहुत बार सूसू करते हैं या पोटी करते हैं तो इससे उनका डायपर गीला हो जाएगा और अगर गीला है तो तो भी आपके बच्चे को ठंड लगेगी। अब अगर डायपर बहुत गीला रहेगा, बहुत देर तक बच्चा उसमें है, तो इससे आपके बच्चे को रेसेस भी हो सकते हैं। तो एक ये भी रीज़न है कि आपको अपने बच्चे के साथ ही सोना चाहिए, जिससे आप समय समय पर चेक कर पाएँ कि बच्चे का डायपर या नैपी गीला तो नहीं है, और अगर बहुत ज़्यादा गीला है, उसे चेंज करने की ज़रूरत है, तो आप बच्चे का डायपर नैपी चेंज कर पाएँ, ताकि वो इरीटेट ना हो। क्योंकि छोटे बच्चे क्या है, वो कुछ बता तो नहीं सकते हैं, बस रो करके ही वो सारी बातें आपको अपनी बताते हैं। तो बच्चे इरीटेट हो जाते हैं गीले डायपर में या फिर नैपी में, तो ज़रूरी है कि आप अपने बच्चे का डायपर या nappy time to time change करते रहें। अभी अगला क्या रीज़न हो सकता है? देखिए, एक सबसे बड़ा रीज़न होता है इमोशनल टच। अगर आप अपने baby से दूर रहती हैं तो आपका और आपके baby के बीच का जो इमोशनल टच या जो बॉन्ड है वो डेवलप नहीं हो पाता है, और ये बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक बच्चे और एक mother के रिलेशन को लेके। अभी आपका बच्चा छोटा है, अभी आपका और आपके बच्चे का एक इमोशनल टच डेवलपमेंट होता है, एक प्यार बढ़ता है, तो ये ज़रूरी है कि आप अपने बच्चे के साथ ही सोएं और उसके अंदर भी एक पॉजिटिव एनर्जी आती है अगर आप अपने बच्चे के साथ सोती हैं तो। अगला रीज़न होता है कि baby को कुछ गर्मी की ज़रूरत होती है, तो अगर आप अपने baby के साथ सोती हैं तो आपकी बॉडी से उसे जो गर्मी की ज़रूरत होती है वो भी उसको मिलती रहती है। तो देखिए, ये कुछ रीज़न्स हैं जिनकी वजह से आपको अपने baby के साथ ही सोना चाहिए। अगर आप अपने baby के साथ नहीं सोती हैं तो ये सारी तो प्रॉब्लम्स होगी ही होगी, लेकिन सबसे बड़ा जो रीज़न है इमोशनल टच, जो प्यार, जो बॉन्ड होना चाहिए डेवलप, क्योंकि अभी अभी आप न्यूली mother बनी हैं, अभी अभी आपका छोटा baby आया है इस दुनिया में, तो आप दोनों के बीच में एक गहरा रिश्ता बनता है। उस रिश्ते के लिए ज़रूरी है आप उसके साथ सोएं। फादर सोए ना सोए और कोई सोए ना सोए, लेकिन माँ और बच्चे का रिलेशन तो अलग ही होता है। तो इसलिए आपको अपने बच्चे को अपने साथ ही sulana चाहिए। जब वो बड़ा हो जाए थोड़ा सा तो आप उसे अलग बिस्तर में, मतलब अपने आसपास सुला सकती हैं, पालने में। बट अभी फ़िलहाल अगर आपका baby बहुत छोटा है, न्यूली है, तो उसे आप अपने साथ ही सुलाएं। I hope mothers आप लोगों को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि इस तरह के वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए मैं लाती रहूँगी। Thank you for the watching friends.